हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हैं आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए अपने इस वीडियो सेशन में आपके english grammar का एक चहेता, आपका चहेता, आपका जाना पहचाना, आपका मनपसंद, आपका फेवरेट टॉपिक लेकर आए हैं, जो है tense. जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन पा रहे हैं। tense english grammar का एक ऐसा टॉपिक है, एक ऐसा चैप्टर है जो सिर्फ आप सभी बच्चों का ही नहीं बल्कि हमारे जैसे टीचर्स का भी, और हमारे जैसे टीचर्स का ही नहीं बल्कि आपके एग्जामिनेशन बोर्ड का भी चहेता टॉपिक बना हुआ है। अब तक बना हुआ है, पहले भी बना हुआ था और आगे भी बना ही रहेगा। हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, आपके एग्जामिनेशन बोर्ड की चर्चा हम क्यों कर रहे हैं? आप बिल्कुल सही सुन पा रहे हैं, इसका रीज़न हम आपको बता रहे हैं। देखिए क्या होता है कि आपके एसएससी के द्वारा कंडक्ट किए जाने वाले चाहे जितने भी एग्जाम है, चाहे वो सीजीएल का एग्जाम हो, सीजीएल का टीयर 1 हो, टीयर 2 हो, या आपका सीएचएसएल का एग्जाम हो, सीपीओ का एग्जाम हो, जीडी का एग्जाम हो, स्टेनोग्राफर का एग्जाम हो, एमटीएस का एग्जाम हो, या और भी कोई भी एग्जाम हो, और न सिर्फ एसएससी बोर्ड के द्वारा कंडक्ट किए जाने वाले एग्जाम बल्कि और भी दूसरे बोर्ड्स के द्वारा या जो इंडिविजुअल एग्जाम भी कंडक्ट किए जाते हैं किसी बैंक के द्वारा या किसी और बोर्ड के द्वारा, किसी और ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, इंस्टीट्यूट के द्वारा, ठीक है, उन सबों में आप देखेंगे कि tense से क्वेश्चन रहते ही रहते हैं। ऐसा कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम, ऐसा कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जिसमें english से क्वेश्चन आते हैं, english grammar से क्वेश्चन आते हैं, ग्रामर से सिर्फ दो क्वेश्चन भी हों तो भी आप देखेंगे कि उसमें tense से क्वेश्चन रहते ही रहते हैं। तो चाहे आज आप english मीडियम के स्टूडेंट हों या आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हों, किसी भी प्रकार के स्टूडेंट हों, आपकी अंग्रेज़ी बहुत अच्छी रही हो या आपका english बहुत वीक रहा हो, आप सभी बच्चों के लिए आज का हमारा ये जो वीडियो सेशन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो वीडियो को अंत तक देखना बिल्कुल भी ना भूलें। अब आज के इस वीडियो सेशन में हम आपको क्या कुछ खास सिखाने जा रहे हैं, सबसे पहले हम इसकी चर्चा करते हैं। आज के इस वीडियो सेशन में हम आपको tense और वॉइस को पहचानना सिखाएंगे। सबसे पहले हम लोग tense और वॉइस को पहचानना सीखेंगे, उसके बाद हम लोग ग्रामर के कॉन्सेप्ट की तरफ चलेंगे और फिर एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन को सॉल्व करते चलेंगे। ठीक है, तो आइए हम लोग सबसे पहले चलते हैं कुछ क्वेश्चन की तरफ। क्यों चलेंगे क्वेश्चन की तरफ, ये भी हम आपको समझाते चले। देखिए होता क्या है कि जैसे ही हम आपसे कहते हैं कि हम आपको tense और वॉइस को पहचानना सिखाएंगे, आप में से बहुत सारे बच्चों का आंसर आएगा, सर ये तो हम बचपन से जानते हैं। ठीक है, इसीलिए हम आपको सीधा लेकर चलते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ। तो आइए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन को देखना शुरू करते हैं। ये देखिए हमारा tense टॉपिक है और इस टॉपिक में हम सबसे पहले आपको इन क्वेश्चन को दिखाते हैं। हम यदि आपसे पूछें कि आप इन सारे सेंटेंसेस का tense बताइए, तो आप में से बहुत सारे बच्चे आसानी से इसको एकदम स्मूथली बता सकते हैं कि ये कौन से tense का है, प्रेजेंट का है, पास्ट का है, फ्यूचर का है।
प्रेजेंट में है तो प्रेजेंट के कौन से टाइप का है, पास्ट का है तो पास्ट के कौन से टाइप का है, फ्यूचर का है तो फ्यूचर के कौन से टाइप का है। लेकिन यदि हम आपसे पूछें कि चलिए अब आप इनका जरा tense और वॉइस बताते चलें, तो आप में से बहुत सारे बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज होते हुए नजर आते हैं। ठीक है, आप में से बहुत सारे बच्चे इन सेंटेंसेस को देख के इसमें कंफ्यूज होते हुए नज़र आते हैं। क्यों नज़र आते हैं भाई? क्योंकि यदि एक तरफ यहाँ पे जैसे हम फर्स्ट वाले सेंटेंस के आ, बात करें तो फर्स्ट वाले सेंटेंस में आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि इज़ लगा हुआ है, इज़ एम आर का यूज़ कहाँ करते हैं तो प्रेजेंट में करते हैं। ठीक है, तो अगर ये प्रेजेंट में है तो इसका वॉइस क्या है? ठीक है, अब बचपन से हम लोग आमतौर पे जानते हैं कि इज़ एम आर का यूज़ हम लोग कहाँ करते हैं तो कंटिन्यूअस में करते हैं। कहाँ करते हैं? प्रेजेंट कंटिन्यूअस में करते हैं। ठीक है, ऐसी बात हम लोग बचपन से जानते हैं। आगे देखिए यहाँ पे लगा हुआ टू बी डिलीवर्ड, इसमें वर्ब का थर्ड फॉर्म भी लगा हुआ और हम लोगों ने पढ़ा है कि इज़ एम आर के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म नहीं लगता, इज़ एम आर के साथ वर्ब की I N G form लगती है। ठीक है, फिर आगे हम लोगों ने पढ़ा था प्रेजेंट परफेक्ट में कि हैज़ have had के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाते हैं। प्रेजेंट परफेक्ट में हैज़ हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, पास्ट परफेक्ट में हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो यहाँ पे ये थर्ड फॉर्म कैसे दिख रहा है, ये फिर समस्या है। यहाँ देखिए ये सेल will दिखा, सेल will दिखा तो हम लोग कह सकते हैं कि ये फ्यूचर में है। फिर इसके साथ देखिए B E B plus verb का थर्ड फॉर्म आ गया। ये हो क्या रहा है भाई, हम लोगों को समझ में नहीं आ रहा है। अब देखिए इसका रीज़न ये है कि इन सबों के लिए हम लोगों को पढ़ना होता है फॉर्म्स ऑफ वर्ब। वर्ब के कितने फॉर्म होते हैं, उनके फीचर्स क्या होते हैं, उनके tense क्या होते हैं, और तब उन्हीं के माध्यम से हम लोग सीखते हैं tense को पहचानना। क्यों सीखते हैं? क्योंकि tense क्या है भाई, tense क्या है? तो सबसे पहले हम लोगों को tense में बचपन में जो पढ़ाया गया था, विशेष रूप से हिंदी मीडियम के बच्चों को, तो आप सबों ने पढ़ा होगा tense में सबसे पहले ट्रांसलेशन। ट्रांसलेशन में पढ़ा था tense, जहाँ पे आप पढ़े थे ता ते ती लगा हो तो वो प्रेजेंट में होता है, प्रेजेंट इन डिफरेंट में होता है, और उसका फिर कुछ स्ट्रक्चर आप पढ़ते हैं और उसको हिंदी सेंटेंस को english में ट्रांसलेट करना आप सीखे थे। ठीक है, कुछ इस तरीके से हमारी आपकी पढ़ाई शुरू होती है हिंदी मीडियम में। बात समझ में आ रही है? अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं, इसके आगे हम लोगों को क्या पढ़ना है तो फॉर्म्स ऑफ वर्ब पढ़ना है। फॉर्म्स ऑफ वर्ब में क्या पढ़ेंगे तो उसके माध्यम से हम लोग कैसे tense को पहचानते हैं। तो सबसे पहले आपको सिखाया गया क्या भाई, तो सबसे पहले आपको सिखाया गया tense. Tense में आपने क्या यूज़ किया था, तो आपने वर्ब के अलग-अलग फॉर्म्स को यूज़ करना सीखा था। आप ध्यान दीजिए, इस बात को नोटिस कीजिए। ठीक है, कभी आप वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज़ करते हैं, कभी फर्स्ट फॉर्म में एस ई एस लगाकर यूज़ करते हैं, कभी I N G form use करते हैं, कभी ई डी वाला फॉर्म आप यूज़ करते हैं। यही किया था आपने बचपन से, हाँ या ना? तो अब आप सबों का आंसर आएगा हाँ सर, हमने तो यही सीखा था और हम लोगों ने यही किया भी था। ठीक है, अब इन्हीं का यूज़ करके आप tense और वॉइस को कैसे डिसाइड करते हैं, ये भी आज के क्लास में हम आपको सिखाएंगे। ठीक है, तो आज का ये क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हम बार-बार बोल रहे हैं आपको कि आज का हमारा ये जो क्लास है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। चाहे आपकी english बहुत अच्छी रही हो, english पे आपकी पकड़ बहुत अच्छी रही हो, तो भी आपको इसमें कुछ नया सीखने को मिलेगा।
english यदि आपकी बहुत वीक रही हो तब तो आपको पूरा वीडियो ही नया दिखेगा। और आज के इस वीडियो को देखने के बाद, आज के इस वीडियो सेशन के बाद हम आपसे प्रॉमिस करते हैं कि आज के इस वीडियो सेशन को देखने के बाद, इसको ठीक से समझने के बाद, आज के बाद आपसे कहीं भी किसी भी सेंटेंस में tense और वॉइस को पहचानने में किसी भी प्रकार की कोई भी गलती नहीं होगी। ठीक है, तो वीडियो को ध्यान से देखना, पूरे कंसंट्रेशन के साथ देखना शुरू करें। ठीक है, तो दोस्तों हम आपको अपना इंट्रोडक्शन देते चले। दोस्तों मैं Ajit Kumar, faculty of English language, आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी बच्चों का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं। तो आइए अब यहाँ से हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आपको लेकर चलते हैं बोर्ड की तरफ। यहाँ पे सबसे पहले हम यदि आपसे पूछें कि वर्ब क्या होता है, क्रिया क्या होती है, बताइए ज़रा क्रिया क्या होती है, तो आपका आंसर आएगा कि वर्ब एक ऐसा वर्ड होता है जिससे एक्शन इंडिकेट होता है। Action indicating word is verb. ठीक है, आप इन सारे किताबी भाषाओं से दूर निकलिए, हम आपको सीधा सिखा रहे हैं, हम सीधी बात करते हैं आपके सामने। देखिए, हिंदी का कोई भी बेसिक वर्ड, हिंदी का कोई भी मूल शब्द जिसके लास्ट में ना लगा हो, हम लोग इसको क्या कहेंगे, तो हम लोग इसी को कहेंगे वर्ब। क्या कहेंगे? वर्ब कहेंगे। अब हम यदि आपसे पूछें कि ये जो वर्ब है इसके कितने फॉर्म्स होते हैं, इसके कितने फॉर्म्स होते हैं, तो आप में से ज़्यादातर बच्चों का आंसर आएगा सर वर्ब के तीन फॉर्म होते हैं। कितने फॉर्म होते हैं? तो वर्ब के तीन फॉर्म होते हैं। ठीक है, अब ये तीन ही फॉर्म क्यों होते हैं भाई, कौन-कौन से होते हैं? तो सर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म, वर्ब के सेकंड फॉर्म और वर्ब के थर्ड फॉर्म, ऐसा ही आप बताएंगे। अब बोर्ड को हम क्लीन करते हैं और यहाँ से आपको हम कुछ अलग सिखाना शुरू करते हैं। देखिए, हमने सबसे पहले आपको क्या बताया है, हिंदी का कोई भी वर्ड जिसके लास्ट में नल वाला ना लगा हो, ठीक है, टव-, हाँ, टवर्गी ना नहीं बल्कि तवर्गी ना, ये वाला ना लगा हो, उसको हम लोग क्या कहेंगे, तो उसको हम लोग कहेंगे वर्ब। इसको हम लोग क्या कहेंगे, तो इसी को हम लोग कहेंगे क्रिया। ठीक है, अब हम यदि एक छोटा सा एग्जाम्पल हम आपसे कहें कि कुछ, अ, वर्ब का आप एग्जाम्पल दीजिए, तो आप कह सकते हैं सर ये रहा लाफ, ये वर्ब है, ये रहा प्ले, ये रहा इट, और ऐसे बहुत सारे रीड राइट वगैरह वगैरह। ठीक है, तो ये सारे क्या हैं, वर्ब हैं। चलिए अब इन वर्ब के जिन फॉर्म्स को आप बचपन से जानते हैं, सबसे पहले हम यहीं से आपको पढ़ाना शुरू करते हैं। देखिए जो वर्ब है, एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग इट का। ठीक है, तो ये क्या है, it, it means खाना, ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। हम इसका सेकंड फॉर्म पूछे तो आप तुरंत बताएंगे सर ये सेकंड फॉर्म होता है और ये रहा इसका थर्ड फॉर्म। ठीक है, it eight eaten. अब हम यदि कहें कि वर्ब के क्या और कोई फॉर्म्स होते हैं, आप कहेंगे कि नहीं सर ऐसा कुछ होता नहीं है। कंटिन्यूअस में आप क्या यूज़ करते हैं, तो आप तुरंत बोलेंगे सर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में हम लोग I N G लगाकर उसका यूज़ करते हैं। अब देखिए होता क्या है कि वर्ब के टोटल पांच फॉर्म होते हैं। कौन कौन से फॉर्म होते हैं? टोटल फाइव फॉर्म्स होते हैं। अब ये पांचों फॉर्म क्या है भाई, और इसमें से आपको ये केवल तीन ही फॉर्म क्यों सिखाया जाता है? आपने अब तक स्कूल से जो भी पढ़ा है उसमें आपको सबसे ज़्यादा ये तीन ही फॉर्म का यूज़ होता हुआ दिखाई देता है। तीन ही फॉर्म आपको कहीं भी दिखाई देता है, तीन ही फॉर्म का सबसे ज़्यादा यूज आपको दिखाई देता है, तीन ही फॉर्म हम लोगों को रटने को भी मिलता है। ये चौथा और जो पांचवा फॉर्म है, फोर्थ और फिफ्थ फॉर्म जो है, इसके बारे में चर्चा क्यों नहीं ज़्यादा होती है? तो इसका चर्चा बहुत कम इसलिए होता है क्योंकि इनका फॉर्म ही फिक्स होता है, इसमें कुछ भी चेंजेबल नहीं होता है, ये हमेशा I N G लगा होता है। देखिए किसी भी वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में यदि I N G लगा हो तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, तो उसको हम लोग कहते हैं वर्ब का फोर्थ फॉर्म। जैसे इट का क्या हो गया, तो इट का फोर, हाँ, फोर्थ फॉर्म हो गया ईटिंग। अब देखिए ये जो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म होता है ये क्या होता है भाई, तो ये जो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म होता है इसके लास्ट में आप देखेंगे एस या ई एस लगा होता है। क्या होता है? एस या ई एस लगा होता है। ये देखिए ये जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होता है इसी के लास्ट में एस या ई एस ऐड करके हम लोग उसको बनाते हैं वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। कौन सा फॉर्म बनाते हैं? वर्ब का फिफ्थ फॉर्म बनाते हैं। अब जैसे इट की बात करें तो इट का ये फिफ्थ फॉर्म क्या हो गया, इट्स हो गया। ठीक है, बात समझ में आ रही है। एक बार फिर से हम आपको लिखते चलें तो फर्स्ट फॉर्म हो गया it, second form हो गया एट, थर्ड फॉर्म क्या हो गया ईटन, फोर्थ फॉर्म क्या हो गया ईटिंग, और फिफ्थ फॉर्म क्या हो गया इट्स। बात समझ में आ गई। अब इन सबों का tense से क्या रिश्ता है, क्या नाता है, ठीक है। तो अब हम इसकी तरफ भी आपको लेकर चलते हैं। इसकी तरफ हम लेकर चलें इसके पहले हम आपको थोड़ा सा कुछ और स्लाइड में दिखाते चलें। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है हम सबों के साथ। तो ये देखिए जनरली हमारे आपके जो वर्ब होते हैं, वर्ब के जनरली हम लोग जो तीन फॉर्म पढ़ते हैं उस तीन फॉर्म में हम सबों को क्या देखने को मिलता है, तो हम लोगों को जनरली देखने को मिलता है कि ये है हमारा फर्स्ट फॉर्म, और ये जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होता है इसके लास्ट में देखिए ईडी लगा दिया, यहाँ भी क्या लग गया, ईडी लग गया। तो जनरली किसी भी वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में ईडी लगाकर हम लोग उसका सेकंड और थर्ड फॉर्म बनाते हैं। जैसे ये देखिए इंटर, इंटर्ड, इंटर्ड, यहाँ क्या लगा हुआ है ईडी, यहाँ क्या लगा हुआ है ईडी। तो जनरली हम लोग देखते हैं कि वर्ब का जो फर्स्ट फॉर्म होता है इसी में ईडी ऐड करके हम लोग बनाते हैं वर्ब का सेकंड फॉर्म, और इसी तरीके से वर्ब का थर्ड फॉर्म बनाते हैं। तो जनरली वर्ब का सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म सेम होता है, आमतौर पर हम लोग ऐसा देखते हैं, लेकिन हमेशा ऐसा हो इसकी कहीं कोई गारंटी नहीं है। क्यों नहीं है भाई? तो देखिए इसका एग्जाम्पल भी यहीं पे आपको सामने में देखने को मिल रहा है, स्विंग, स्वंग, स्वंग, ठीक है। ये देखिए इसका सेकंड फॉर्म जिसमें ईडी नहीं लगा हुआ है, ये भी इसका सेकंड फॉर्म, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पे फीड, फेड, फेड, हमेशा ऐसा नहीं होता है, ठीक है। कुछ और एग्जाम्पल हम आपको दिखाते चलें। यहाँ पे देखिए इस स्लाइड में आपको क्या देखने को मिल रहा है? तो यहाँ पे आपको फिर से ये देखने को मिल रहा है कि ये कुछ ऐसे वर्ब हैं जिनके सेकंड और थर्ड फॉर्म अलग-अलग हैं, सेकंड और थर्ड फॉर्म अलग-अलग है। कुछ और हम आपको दिखाते चलें, आप जरा ध्यान दीजिए इस स्लाइड में आपको क्या देखने को मिल रहा है। इस स्लाइड में आपको देखने को मिल रहा है कि वर्ब का जो फर्स्ट फॉर्म है, सेकंड फॉर्म है, थर्ड फॉर्म है, तीनों ही फॉर्म इसके सेम है। First form equal to second form equal to third form, ठीक है। तो इस थर्ड स्लाइड में हमें ये देखने को मिलता है। कुछ और एग्जाम्पल हम आपको दिखाते चले। हम आपको पहले से बता रखे हैं कि हम लोग एकदम बेसिक से पढ़ रहे हैं, एकदम जीरो लेवल से आज के इस क्लास में पढ़ना हम शुरू कर रहे हैं। इतने नीचे से जाके हम आपको पढ़ाना शुरू कर रहे हैं, इतने नीचे से हम आपको पढ़ाएंगे आज के इस क्लास में, जितना नीचे शायद ही कोई जा सके, ठीक है। यहाँ पे हम लोगों को क्या देखने को मिल रहा है भाई, तो इस स्लाइड में हम लोगों को देखने को मिलता है कि हमारे जो वर्ब के फॉर्म है ये सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म दोनों अलग-अलग हैं। मतलब ये जो वर्ब के सेकंड फॉर्म है ये इक्वल नहीं है थर्ड फॉर्म के, दोनों अलग-अलग है, ठीक है। और इसके पहले वाले स्लाइड में हम लोगों को क्या देखने को मिल रहा है, इस स्लाइड में क्या देखने को मिल रहा है, तो इस स्लाइड में हमें देखने को मिलता है कि यहाँ पे जो वर्ब का सेकंड फॉर्म है और वर्ब का थर्ड फॉर्म है दोनों कैसे हैं, सेम है। तो कुल मिला के ये जो तीन स्लाइड में हम लोगों ने वर्ब के फॉर्म्स को देखा, वर्ब के अलग-अलग टाइप्स को देखा, उसके आधार पे हम लोग कह सकते हैं कि ये जो वर्ब के पांच फॉर्म होते हैं या वर्ब के जो अलग-अलग फॉर्म्स होते हैं, बेसिकली हम लोग तीन फॉर्म की चर्चा करते हैं। तो इन तीन फॉर्म्स की यदि हम लोग चर्चा करें तो कुछ ऐसे वर्ब्स होते हैं जिनके सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म सेम होते हैं, कुछ ऐसे वर्ब होते हैं जिनके सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म दोनों अलग-अलग होते हैं, फिर कुछ ऐसे वर्ब होते हैं जिनके सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म तो छोड़िए तीनों ही फॉर्म सेम होते हैं। फर्स्ट फॉर्म हो वो भी वैसे हैं, सेकंड फॉर्म हो और थर्ड फॉर्म हो, तीनों इक्वल होते हैं, सेम होते हैं, ठीक है। तो ये तीन तरीके के वर्ब हम लोगों को देखने को मिलते हैं। अब हम फिर से आपको लेकर चलते हैं स्लाइड में। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये जो टाइप्स ऑफ वर्ब हम लोग देख पा रहे हैं, वर्ब के first form, second form, third form, fourth form और फिफ्थ फॉर्म, इनके बारे में हम आपको बताते चलें कि ये जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होता है इनका tense क्या होता है, सेकंड फॉर्म होता है उनका tense क्या होता है, थर्ड का क्या होता है, फोर्थ का क्या होता है, फिफ्थ का क्या होता है, और कैसे इसका यूज करके आज के क्लास में हम लोग tense और वॉइस को पहचानना सीखेंगे, ठीक है। तो इन सबों पे हम चर्चा करने जा रहे हैं। अब इन पे चर्चा करने के लिए हम बोर्ड को थोड़ा सा क्लीन करते हैं। देखिए हम लोगों के साथ क्या होता है, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, इसका tense होता है प्रेजेंट। क्या होता है? प्रेजेंट होता है। वर्ब का जो सेकंड फॉर्म होता है इसका tense की बात करें तो इसका tense होता है पास्ट, ठीक है।
अब इस वर्ब के थर्ड फॉर्म को थोड़ी देर के लिए हम ड्रॉप करते हैं क्योंकि सारा कंफ्यूजन का, विवाद का जड़ यहीं पे है, ठीक है। अब ये देखिए जो वर्ब का फोर्थ फॉर्म है इसका अपना कहीं कोई tense नहीं होता, थर्ड फॉर्म का, फोर्थ फॉर्म का अपना कहीं कोई tense नहीं होता। अब वर्ब के फिफ्थ फॉर्म की चर्चा करें तो इसका tense होता है प्रेजेंट। क्या होता है भाई? तो इसका tense होता है प्रेजेंट। इस बात को आप ध्यान से देखिए, समझिए। अब फिर भी इनका यूज करके हम लोग tense को कैसे पहचानेंगे, वॉइस को कैसे पहचानेंगे, अब आइए हम लोग इसकी तरफ चर्चा करें। आप बचपन से जानते हैं कि किसी भी कंटिन्यूअस में वर्ब के कौन से फॉर्म का यूज होता है, तो फोर्थ फॉर्म का, अर्थात आईएनजी फॉर्म का। अब ये फोर्थ फॉर्म क्या है, इसमें आपको कंफ्यूज होने की कहीं कोई ज़रूरत नहीं है। फोर्थ फॉर्म के लास्ट में हमेशा आईएनजी लगा होता है, तो यदि किसी भी वर्ब के लास्ट में आईएनजी लगा हो तो हम लोग उसको क्या मानेंगे, तो मानेंगे फोर्थ फॉर्म। और इस फोर्थ फॉर्म का यूज हम लोग कहाँ करते हैं, तो इस फोर्थ फॉर्म का यूज किया जाता है किसी भी कंटिन्यूअस में, चाहे वो प्रेजेंट कंटिन्यूअस हो, चाहे वो पास्ट कंटिन्यूअस हो या फ्यूचर कंटिन्यूअस हो। किसी भी कंटिन्यूअस की बात करें तो कंटिन्यूअस में किसका यूज होता है, तो इस वर्ब के फोर्थ फॉर्म का, ठीक है। अब ये वर्ब के थर्ड फॉर्म का क्या होगा, यहाँ पे आके सारा पेज फंस गया, तेरा क्या होगा कालिया। अब कालिया को बुलाया जाए, भाई कालिया क्या बोलता है, तो कालिया को समझने के लिए सबसे पहले बुलाना पड़ेगा बसंती को, तो बसंती की तरफ चले हम लोग। अब देखिए जो वर्ब का थर्ड फॉर्म है, वर्ब का कौन सा फॉर्म है, थर्ड फॉर्म है। इसका प्रयोग दो प्रकार से होता है। किस प्रकार से? दो प्रकार से होता है। कौन कौन से वो दो प्रकार हैं भाई, आइए अब हम लोग थोड़ा इनको भी समझ लें। देखिए ये हैव होता है, ठीक है, तो हैव का पास्ट क्या होता है, हैड। चलिए इसको हम लिख भी देते हैं आपके सामने। देखिए ये जो वर्ब होता है हैव, ये होता है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, फिर इसका सेकंड फॉर्म क्या होता है हैड, थर्ड फॉर्म क्या होता है हैड, फोर्थ फॉर्म क्या होता है हैविंग, और फिफ्थ फॉर्म क्या होता है हैज, फिफ्थ फॉर्म क्या होता है हैज। ये आपका फिफ्थ फॉर्म हो गया, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग एक और वर्ब की चर्चा कर लें जो आपको कंफ्यूज करता हुआ नजर आता है। <coughs> ये do did done, do did done, फिर यहाँ पे डूइंग और फिर यहाँ पे डज, ठीक है। तो ये हो गए आपके ऐसे दो फॉर्म्स ऑफ वर्ब जिनका यूज tense में जम के होता है, जिनका यूज tense में जम के होता है, जो आपको कई बार कंफ्यूज करते हैं और इनके कारण कई बार आपको कंफ्यूजन झेलना पड़ता है, कई बार आपके क्वेश्चन गलत हो जाते हैं, ठीक है। अब इसमें देखिए एक ये जो वर्ब का फॉर्म है, तो ये पूरी जो वर्ब के फॉर्म है, वर्ब के जो पांचों में से कोई भी फॉर्म है, इनका यूज कहीं भी हो, इसके साथ हम लोग वर्ब का कौन सा फॉर्म यूज करते हैं, तो वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज करते हैं। कौन से tense में करते हैं भाई, तो इनका यूज हम लोग करते हैं परफेक्ट में।
कहाँ करते हैं? परफेक्ट में, चाहे वो प्रेजेंट परफेक्ट हो, चाहे वो पास्ट परफेक्ट हो, चाहे वो फ्यूचर परफेक्ट हो, ठीक है। और फिर इसके बाद बात आती है कि तो फिर हम लोग इस do does का यूज़ कहाँ करते हैं। अब ये देखिए जो do does है, do does के साथ हम लोग वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करते हैं। वर्ब के कौन से फॉर्म का यूज़ करते हैं? तो वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करते हैं, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करते हैं। और कहाँ पे करते हैं, कौन से tense में करते हैं? तो इसका यूज़ हम लोग करते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट में। कौन से में? प्रेजेंट इंडेफिनिट में इसका यूज़ करते हैं। कहाँ करते हैं? प्रेजेंट इंडेफिनिट में इसका यूज़ हम लोग करते हैं। ये बात भी आप जानते हैं। डिड का यूज़ कहाँ किया जाता है भाई? तो डिड के साथ भी विडंबना की बात है कि डिड के साथ भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है और इसमें कोई विडंबना की बात नहीं है, ये कुल मिला के एक ही कहानी है। डिड के साथ भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है और इसका यूज़ हम लोग कहाँ करते हैं? तो डिड के साथ वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करते हैं हम लोग पास्ट इंडेफिनिट में। कहाँ पे यूज़ करते हैं? तो इसका यूज़ करते हैं हम लोग पास्ट इंडेफिनिट में, ठीक है। ये बात समझ में आ रही है, इसको आप ध्यान से सीखते चलिए, समझते चलिए और यहीं से फिर धीरे धीरे आगे की ओर बढ़ते हुए हम लोग आज के इस क्लास में सीख कर जाएंगे कि आज के बाद हमसे कहीं भी tense और वॉइस के क्वेश्चन को पहचानने में कहीं भी किसी भी प्रकार की कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलिए तो अब इसके आगे हम आपको लेकर चलते हैं। ये वो दो इम्पॉर्टेंट फैक्टर्स थे, दो इम्पॉर्टेंट ऐसे हेल्पिंग वर्ब थे जिसका फॉर्म आपको हर बार डिस्ट्रैक्ट करता है और इससे या इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड न जाने कितनी बार आपके SSC exam में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, ठीक है। तो इसके लिए आप अवेयर रहिएगा, आप याद कर लीजिए हैव का कोई भी फॉर्म दिखाई दे उसके बाद अगर कोई मेन वर्ब आता है तो कौन से फॉर्म में रखना है, तो थर्ड फॉर्म में रखना है। Do does या डिड आपको दिखाई देता है उसके बाद यदि कोई मेन वर्ब आए तो उसके उसको कौन से फॉर्म में रखेंगे, उसको हम लोग रखेंगे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में, ठीक है। चलिए अब इनके आगे बढ़ते हैं, हम लोग चर्चा करें। हम लोग ये जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होता है इसका tense क्या होता है, तो होता है प्रेजेंट। वर्ब का सेकंड फॉर्म पास्ट, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म प्रेजेंट, वर्ब का फोर्थ फॉर्म तो उसको याद रखेंगे कंटिन्यूअस। क्या याद रखेंगे? कंटिन्यूअस। अब हमारे पास बचा हुआ क्या है, तो हमारे पास बचा हुआ है वर्ब का थर्ड फॉर्म। देखिए जो वर्ब का थर्ड फॉर्म है इसका यूज दो प्रकार से होता है। कितने प्रकार से? दो प्रकार से होता है। कौन सा? तो इसका यूज या तो हैव के साथ होगा, हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, या इसका यूज होगा बी प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। अब ये बात आपको आसानी से समझ में आती नहीं है, सर ये क्या बोल गए आप, क्या लिख गए आप। देखिए हैव प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म का मीनिंग क्या है, तो इसका मीनिंग है have, had, had, having, या हैज़, इनमें से कोई भी हो, इन पांचों में से कोई भी हो, इसके बाद यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा हो तो हम लोग इसको क्या मानेंगे? हम लोग इसी को मानेंगे परफेक्ट। क्या मानेंगे इसको हम लोग? तो हम लोग इसी को मानते हैं परफेक्ट। क्या मानेंगे इसको? परफेक्ट। क्योंकि इस फॉर्म का यूज हम लोग कहाँ करेंगे? किसी न किसी परफेक्ट tense में, चाहे वो प्रेजेंट हो, चाहे वो पास्ट हो, चाहे वो फ्यूचर हो। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब ये जो बी है ये फिर हम लोगों को समझ में नहीं आता। देखिए इस बी के बारे में हम आपको समझाते चले, बी का यूज़ हम लोग कैसे कर रहे हैं या कैसे करेंगे अपने एग्जाम में। देखिए इज एम आर, बी का ये फॉर्म होता है, इज एम आर होता है और वॉज वर भी होता है, वॉज वर भी होता है। एक और फॉर्म होता है, आप देखिए बचपन से पढ़े होंगे, नहीं भी पढ़े होंगे तो अभी हम इसको थोड़ी देर में अगले स्लाइड में लिख के बताएंगे भी। तो थोड़ी देर के लिए आप इसको मान लीजिए कि बी होता है, बिंग होता है और बिन होता है। ठीक है, इनमें से कोई भी फॉर्मेट आपको दिखाई दे, इनमें से कोई भी फॉर्मेट आपको दिखाई दे, देखिए ये ऊपर वाले तीन हो गए, नीचे वाले तीन और बीच वाले दो, टोटल कितने हो गए एट। इन आठ में से कोई भी एक वर्ड आपको दिखाई दे और इसके साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज किया गया हो तो आपको सीधा समझना है कि ये कहाँ पे है, तो ये एक्टिव में नहीं बल्कि पैसिव में है। कहाँ पे है? एक्टिव में नहीं बल्कि पैसिव में। कहाँ पे है? एक्टिव में नहीं है बल्कि पैसिव में। इस बात को आप ठीक से समझिए, कहाँ पे है ये? पैसिव में। ठीक है, अब जरा ध्यान से देखिए, इसको समझने का प्रयास कीजिए। अब आप में से कई बच्चों के मन में ख्याल आ सकता है, सर ये क्या पढ़ाने लगे आप, आपने बात करी tense की, आप पढ़ाने लगे वॉइस। भाई ये हम आपको इसलिए पढ़ा रहे हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन हम सबों के बीच में यहीं पे है, हम लोग tense और वॉइस को पहचान नहीं पाते। ठीक है, tense में भी वॉइस के मिले जुले कॉन्सेप्ट आते हैं, वॉइस में भी tense के मिले जुले कॉन्सेप्ट यूज किए जाते हैं। ठीक है, और यहीं पे हम लोगों को कन्फ्यूजन हो जाता है। ठीक है, अब कन्फ्यूजन कैसे होता है इसके लिए थोड़ी देर पहले हमने आपको क्वेश्चन दिखाया था और ऐसे ढेर सारे क्वेश्चन को आज के इस क्लास में हम आपके साथ डील करेंगे। ठीक है, और वहाँ पे हम आपको आसानी से tense को पहचानना सिखाएंगे। अब देखिए बी का जो फॉर्म है उसकी थोड़ी सी हम चर्चा आपके साथ करते चलें। तो देखिए ये जो वर्ब के पांच फॉर्म होते हैं उसमें हम लोग पढ़ते हैं बी और फिर यहाँ पढ़ते हैं वॉज या वर, ये होता है सेकंड फॉर्म, ये होता है फर्स्ट फॉर्म, ये होता है सेकंड फॉर्म, और फिर इसका थर्ड फॉर्म हम लोग क्या पढ़ते हैं, तो हम लोग पढ़ते हैं बिन, ये है वर्ब का थर्ड फॉर्म। फोर्थ फॉर्म क्या होता है, तो ये होता है बिंग।
और ये वर्ब का पांचवा फॉर्म क्या होता है, तो यहाँ भी फिर से होता है बी। अब देखिए बी में क्या क्या होता है, ये वॉज वर यहाँ पे आ गया, इस बी का एम और आर हम लोग यहाँ पे लिखते हैं, ठीक है, इज हम लोग यहाँ पे लिखते हैं, ठीक है। इनका थोड़ा सा और विश्लेषण हम लोग करते चले। ये जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होता है ये होता है नंबर में यदि बात करें तो ये होता है प्लूरल, और इसका यूज भी करते हैं हम लोग प्लूरल सब्जेक्ट के साथ। किसके साथ? प्लूरल सब्जेक्ट के साथ इसका यूज करते हैं। ये जो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म होता है ये इसके नंबर की बात करें तो ये नंबर में होता है सिंगुलर, और इसका यूज भी हम लोग करते हैं सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ। किसके साथ? सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ। किसके साथ? सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ इसका <clears throat> करते हैं, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आ रही है। अब इसी फॉर्मेट की हम चर्चा कर रहे थे। यहाँ पे देखिए is, am, are, was, were, ये कितने हो गए? तीन, चार, पाँच, छः, सात, ठीक है। और ये बी ई बी खुद भी, टोटल कितने हो गए? एट। इन एट में से कोई भी फॉर्म आपको दिखाई दे, अर्थात अब हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं, अर्थात अब हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि हमें बी ई बी के साथ कहीं भी वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे तो हम लोग इसको मानेंगे पैसिव। क्या मानेंगे? पैसिव मानेंगे। और यदि अब आप में से बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट होगा, सर ठीक है B E B plus verb का थर्ड फॉर्म यदि आप कह रहे हैं तो हम मान लेते हैं, सुन लेते हैं कि ये पैसिव होगा, तो एक्टिव कैसे होगा? भाई जो इस फॉर्मेट में नहीं होगा वो होगा एक्टिव, जो इस फॉर्मेट में होगा वो होगा पैसिव। इस बात को आप ठीक से समझिए, जो इस फॉर्मेट में होगा वो कहलाएगा पैसिव, जो इस फॉर्मेट में नहीं होगा वो कहलाएगा एक्टिव, ठीक है। अब आइए इन सबको हम लोग सीखना शुरू करते हैं और इन सबों पे हम लोग बारी-बारी से चर्चा शुरू करते हैं। तो आपको लेकर चलते हैं हम थोड़ा सा स्लाइड में। स्लाइड में यहाँ तक की कहानी हम लोगों ने सीख ली है, यहाँ तक की कहानी को, स्टोरी को हम लोगों ने सीखा है। अब इनके आगे आइए हम आपको कुछ और सिखाना शुरू करते हैं। कैसे पहचानेंगे कि जो दिया हुआ सेंटेंस है, जैसे यहाँ पे आपको ये जो सेंटेंस दिख रहा है, कैसे पहचानेंगे कि ये जो गिवन सेंटेंस है ये कौन से tense में है, और यदि tense में है तो वो एक्टिव है या पैसिव है। इस बात को आप ठीक से समझिएगा। तो सबसे पहले हम आपको समझा रहे थे कि ये जो हैव का फॉर्म है, कौन सा फॉर्म है? ये जो हैव का फॉर्म है, सॉरी, हम आपको समझा रहे थे कि वो आपका थर्ड फॉर्म जो है उसमें हैव का कोई भी, पांचों में से कोई भी फॉर्म हो, इसके साथ यदि वो आपका थर्ड फॉर्म हो तो हम लोग इसको क्या लिखेंगे, तो हम लोग इसको मानेंगे परफेक्ट, ठीक है।
ठीक है। और यदि बी ई बी हो, इसके साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म हो, तो इसी को हम लोग क्या मानेंगे, तो इसको हम लोग मानेंगे पैसिव में। कहाँ पे मानेंगे हम लोग, पैसिव में। फिर हमने इसके साथ साथ आपको बताया कि वर्ब के फर्स्ट फॉर्म को क्या मानना है, तो प्रेजेंट मानना है। वर्ब के सेकंड फॉर्म को क्या मानना है, तो पास्ट मानना है। वर्ब के फोर्थ फॉर्म को क्या मानना है, तो इसको कंटिन्यूअस मानना है, ठीक है, कंटिन्यूअस मानना है। वर्ब के फिफ्थ फॉर्म को क्या मानना है, तो इसको भी प्रेजेंट मानना है। यही अभी तक हमने आपको सिखाया। अभी तक के क्लास में हमने आपको सिर्फ इतनी ही बातें बताई, ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब यहाँ से थोड़ा सा और आगे की ओर हम आपको लेकर चलते हैं। देखिए अब आप ध्यान दीजिए, किसी भी सेंटेंस में कहीं पर भी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज किया गया हो या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म यूज किया गया हो, ये यदि उस सेंटेंस में इकलौता वर्ब हो, कैसा वर्ब हो, इकलौता वर्ब हो, कैसा वर्ब हो, ये इकलौता वर्ब हो, यानी किसी भी सेंटेंस में सिर्फ और सिर्फ एक ही वर्ब हो और वो वर्ब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो या वर्ब की फिफ्थ फॉर्म हो, तो हम लोग इसी को क्या मानेंगे, तो इसको मानेंगे हम लोग प्रेजेंट इंडेफिनिट। क्या मानेंगे, प्रेजेंट इंडेफिनिट। क्या मानेंगे, प्रेजेंट इंडेफिनिट, ठीक है। इकलौता होना चाहिए, अकेला होना चाहिए भाई, इस बात को आप अच्छे तरीके से ध्यान में रखिएगा। यदि किसी भी सेंटेंस में, यदि किसी भी सेंटेंस में वर्ब के सेकंड फॉर्म का यूज किया गया हो और उस सेंटेंस में वो अकेला वर्ब हो, यानी कि दूसरे शब्दों में बात करें, यदि किसी भी सेंटेंस में सिर्फ एक वर्ब का प्रयोग किया गया हो और वो वर्ब का सेकंड फॉर्म हो, तो इसी को हम लोग कहेंगे पास्ट इंडेफिनिट। क्या कहेंगे, पास्ट इंडेफिनिट कहेंगे। क्या कहेंगे इसको हम लोग, इसी को कहेंगे पास्ट इंडेफिनिट। क्या कहेंगे हम लोग, पास्ट इंडेफिनिट कहेंगे। बात समझ में आ रही है। और यदि शैल या विल के साथ, शैल या विल, इन दोनों में से किसी एक के साथ यहाँ पे आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दिखाई दे, क्या दिखाई दे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दिखाई दे, तो इसी को हम लोग कहेंगे फ्यूचर। क्या कहेंगे, फ्यूचर कहेंगे। क्या कहेंगे इसको, फ्यूचर कहेंगे। आप इस बात को ठीक से समझिए, क्या कहेंगे इसको, फ्यूचर। फ्यूचर में भी इसको क्या कहेंगे, तो इसी को हम लोग कहते हैं फ्यूचर इंडेफिनिट। क्या कहते हैं इसको, फ्यूचर इंडेफिनिट कहते हैं। कुछ और बातें जो वर्ब के सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म के कारण थी। अब देखिए, अभी-अभी आज ही के क्लास में हमने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि वर्ब के कुछ फॉर्म्स ऐसे होते हैं या कुछ वर्ब्स के फॉर्म इस तरीके से होते हैं जिनका सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म सेम होता है। कुछ वर्ब्स ऐसे होते हैं जिनका सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म दोनों ही कैसा होता है, दोनों ही बिल्कुल सेम होता है। तो हम लोग कैसे पहचाने कि अगर इनमें से किसी एक का यूज़ किया गया है, सेंटेंस में अगर वो यूज़ किया गया है, जैसे एक एग्जाम्पल के तौर पे हमने आपको बताया था कि वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में ईडी लगाकर, क्या लगाकर, ईडी लगाकर क्या बनाते हैं, इसका सेकंड फॉर्म भी बनाते हैं और थर्ड फॉर्म भी बनाते हैं। तो ऐसे बहुत सारे वर्ब्स होते हैं। तो यदि कहीं आपको ईडी लगा हुआ वर्ड दिखाई दे, जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग, एक एग्जाम्पल लेते हैं, ये प्लेड, ये लेते हैं लाफ्ड। तो हम कैसे डिसाइड करें कि कब ये सेकंड फॉर्म है और कब ये थर्ड फॉर्म है? हम कैसे डिसाइड करें कि कब ये सेकंड फॉर्म का काम कर रहा है, कब ये थर्ड फॉर्म का काम कर रहा है? ठीक है, तो आइए अब हम आपको ये पहचानना सिखाते हैं। देखिए, यदि कहीं भी आपको इस तरीके का कोई भी वर्ड दिखाई दे, कहीं भी यदि आपको इस तरीके का कोई भी वर्ड दिखाई दे जिसके सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म दोनों सेम होते हैं, सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म दोनों सेम होते हैं, तो यदि वो उस सेंटेंस में सेकंड वर्ब का काम कर रहा होगा, किसका काम कर रहा होगा, सेकंड वर्ब का यदि वो रोल प्ले कर रहा होगा, तो इसके पहले आप देखेंगे यहाँ पे कोई भी हेल्पिंग वर्ब यूज नहीं किया गया होगा। इसके पहले यदि कोई भी सेकंड फॉर्म यूज नहीं किया गया हो तो वो सेकंड फॉर्म है, न कि थर्ड फॉर्म। ठीक है, यही समस्या है कि कुछ ऐसे वर्ब जिनके सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म दोनों सेम होते हैं, तो हम लोग कैसे पहचानें कि वो सेकंड फॉर्म है या थर्ड फॉर्म है। तो आप इसको पहचानने के लिए इसको ज़रा ध्यान दीजिए, इसका ध्यान रखेंगे कि यदि कहीं भी ईडी वाला फॉर्म या इस तरीके का वर्ब आपको कहीं भी दिखाई दे तो आप चेक कीजिए उसके तुरंत पहले क्या हेल्पिंग वर्ब है या नहीं है। यदि इसके तुरंत पहले कोई भी हेल्पिंग वर्ब नहीं यूज किया गया हो तो ये थर्ड फॉर्म नहीं है, बल्कि ये है सेकंड फॉर्म। क्या है? सेकंड फॉर्म है। लेकिन यदि कहीं भी ऐसा कोई भी वर्ब आपको दिखाई दे जिसका सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म सेम होता है, किंतु आप ध्यान देंगे इसके पहले यदि हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट हो, यदि यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट हो, यदि ये प्रेजेंट हो, उपस्थित हो, उपयोग किया गया हो, तो अब यहाँ पे ये सेकंड फॉर्म का काम नहीं करेगा, ये हो जाएगा थर्ड फॉर्म। ये क्या माना जाएगा? तो अब यही माना जाएगा थर्ड फॉर्म। बात समझ में आ रही है, हाँ या ना? ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो अब चलिए इन सारे कॉन्सेप्ट का हम लोग यूज़ करें और यूज़ करके यहाँ पे इन सारे गिवन सेंटेंसेस में हम लोग इनका tense फाइंड करते चलें। तो आइए सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं पहले वाले से। तो सबसे पहले वाले में हम लोग चलते हैं और यहाँ देखिए, ये आपको क्या दिखाई दिया? आर।
आर के साथ ये देखिए क्या दिखाई दे रहा है, एक्सपेक्टेड। अब देखिए इज एम आर ये आ गया, इज एम आर आ गया और इसके साथ ये क्या आ गया, तो ये आ गया वर्ब का थर्ड फॉर्म। यानी इसका tense कौन सा चल रहा है, आर के कारण इसका tense कौन सा हो गया, तो आर के कारण इसका tense हो गया प्रेजेंट। कौन सा हो गया, प्रेजेंट। और इसके कारण ये कहाँ चला गया, तो ये चला गया पैसिव में। कहाँ चला गया ये, पैसिव में। ये बात समझ में आ रही है। आइए कुछ और आसान से एग्जाम्पल से आपको सिखाते हुए हम आगे की ओर बढ़ते हैं। कुछ और आसान सा एग्जाम्पल, जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं हम, he has been doing this work. कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं, मैन इज मॉर्टल। कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग, the poor have emotion, the poor have emotion. चलिए इन सारे सेंटेंसेस में सबसे पहले हम लोग tense को पहचानना सीखें। अब इनके tense की बात करें और सबसे पहले tense को पहचानने के लिए हमें क्या करना है, तो हमें वर्ब को आइडेंटिफाई करना है। ये देखिए वर्ब कितने हैं, तो इसमें सिर्फ एक वर्ब है। कितने वर्ब हैं, तो इसमें नंबर ऑफ वर्ब हम लिखते चले। नंबर ऑफ वर्ब कितने हैं, एक। इसमें नंबर ऑफ वर्ब की बात करें तो नंबर ऑफ वर्ब कितने हो गए, तीन। कितने हो गए यहाँ पे नंबर ऑफ वर्ब, तो हो गए तीन। ठीक है, अब सबसे पहले देखिए हम लोगों के मन में एक आ, कह सकते हैं कि माइंडसेट हम सबों का बना हुआ है, हैज़ have had के साथ क्या आता है, वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है। और हैज़ have had यदि कहीं भी आपको दिखाई दे तो उसका सीधा मीनिंग हम लोग कहाँ निकालते हैं, उसका tense कहाँ बताते हैं, तो सीधा परफेक्ट में बताते हैं। अब ये देखिए ये परफेक्ट में है क्या, इसके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म है, नहीं है। सबसे पहले अब आप ये बताइए कि ये वर्ब का कौन सा फॉर्म है, ये वर्ब का कौन सा फॉर्म है, तो ये है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। ये इस वर्ब का कौन सा फॉर्म है, तो ये है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। और हमने आपको क्या बताया था, किसी भी सेंटेंस में यदि वर्ब के फर्स्ट फॉर्म या वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग किया गया हो और वो उस सेंटेंस में इकलौता वर्ब बनकर आया हो तो उसका tense क्या होगा, तो उसका tense होगा सबसे पहले वर्ब का फर्स्ट है या फिफ्थ है, इसके कारण ये क्या हो गया, तो ये हो गया प्रेजेंट। क्या हो गया, तो ये हो गया प्रेजेंट। और चूंकि ये इकलौता वर्ब बना हुआ है, इसके अलावा और कोई भी दूसरा वर्ब सेंटेंस में प्रेजेंट नहीं है, इसीलिए इसको हम लोग क्या बोलेंगे, तो हम लोग बोलेंगे इसको इंडेफिनिट। क्या बोलेंगे, इंडेफिनिट। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इंडेफिनिट। तो इन दोनों का tense क्या हो गया, प्रेजेंट इंडेफिनिट। ठीक है, अब चलिए ऊपर वाले में आते हैं। ये क्या है, तो ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, इसके कारण क्या हो गया, तो ये हो गया प्रेजेंट।
क्या हो गया? प्रेजेंट। ठीक है, अब ये देखिए ये है वर्ब का थर्ड फॉर्म। ये देखिए ये क्या है? ये है वर्ब का थर्ड फॉर्म, ये है वर्ब का फोर्थ फॉर्म। इसके कारण हम लोग क्या बोलते हैं? तो इसके कारण हम लोग बोलते हैं कंटिन्यूअस। क्या बोलते हैं? कंटिन्यूअस बोलते हैं। ठीक है, अब देखिए तो ये हैज हैव है और इसके साथ जैसे ही बिन आ जाए, हैज हैव के साथ जैसे ही बिन आ जाए, यानी कि हैव का कोई भी फॉर्मेट हो उसके साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म आए। हमने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि हैज़ हो, हैव हो, हैड हो, हैविंग हो, हैज़ हो, यानी हैव का कोई भी फॉर्म लिखा हुआ हो उसके साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म अटैच हो तो हम लोग उसको क्या बोलेंगे? परफेक्ट बोलेंगे। तो ये देखिए वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के कारण, सॉरी वर्ब के फिफ्थ फॉर्म के कारण ये क्या कहलाएगा? प्रेजेंट कहलाएगा। इसके फोर्थ फॉर्म के कारण ये क्या कहलाएगा? कंटिन्यूअस कहलाएगा। इसके कारण ये क्या कहलाएगा? इन दोनों के अटैचमेंट के कारण ये क्या कहलाएगा? तो अब इसी को हम लोग कहते हैं परफेक्ट। क्या कहते हैं? परफेक्ट। क्या कहते हैं हम लोग इसको? परफेक्ट। अब जरा इस सेंटेंस का tense देख लीजिए, क्या हो गया? प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस। क्या हो गया? Present perfect continuous. बात समझ में आई? कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग, चलते हैं कुछ और एग्जाम्पल की तरफ। He was beaten, he was beaten. एक और एग्जाम्पल लेते हैं, he is being beaten. ठीक है, अब आइए इन दोनों सेंटेंस का हम लोग tense आइडेंटिफाई करना सीखें। सबसे पहले नंबर ऑफ वर्ब, तो इसमें कितने नंबर ऑफ वर्ब हो गए? तो नंबर ऑफ वर्ब हो गए इसमें तीन। इसमें नंबर ऑफ वर्ब कितने हो गए? तो हो गए दो। ठीक है, अब ये देखिए इज, इज क्या है? तो ये है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। इसके कारण ये क्या कहलाएगा? तो ये कहलाएगा प्रेजेंट। इसमें कोई डाउट है किसी को? नहीं। अब ये देखिए ये बिंग लगा हुआ है, बिंग लगा हुआ है इसका मतलब ये क्या है? तो ये है कंटिन्यूअस। क्या है? कंटिन्यूअस है। अब देखिए ये बी का फॉर्म है और ये क्या है? ये वर्ब का थर्ड फॉर्म है। अब देखिए ये बी, बी याद कीजिए अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको बताया था बी हो, वॉज हो या बिन हो। ठीक है, यानी कि इज एम आर हो या वॉज वर हो या बी, बिंग या बिन, इन आठों में से कोई भी फॉर्म हो, उसके साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म अटैच हो तो हमने क्या बताया था कि ये क्या हो जाता है? ये हो जाता है पैसिव। तो ये कौन से फॉर्मेट में चला गया? ये चला गया पैसिव फॉर्मेट में। आप इसको ठीक से समझिए, प्रेजेंट कंटिन्यूअस का ये क्या हो गया? पैसिव फॉर्मेट हो गया। किसका? प्रेजेंट कंटिन्यूअस का ये कौन सा हो गया? पैसिव फॉर्मेट हो गया। बात समझ में आई? प्रेजेंट कंटिन्यूअस का पैसिव फॉर्म में ये है, एक्टिव नहीं है। यहाँ देखिए ये वॉज, ये वॉज क्या है भाई? तो ये वर्ब का सेकंड फॉर्म, वर्ब का सेकंड फॉर्म है, इसलिए इसको हम लोग क्या बोलेंगे? तो इसको हम लोग बोलेंगे पास्ट। क्या बोलेंगे? पास्ट बोलेंगे। ठीक है, अब देखिए ये इकलौता वर्ब नहीं है, यदि केवल ये इकलौता वर्ब होता तो हम लोग इसको क्या बोलते थे? Past indefinite. इसमें दूसरा वर्ब भी प्रेजेंट है, ये कौन सा वर्ब है?
तो ये है वर्ब का थर्ड फॉर्म। अब देखिए यहाँ पे <clears throat> ये जो वॉज वर है इसके साथ ये वर्ब का थर्ड फॉर्म आ गया। तो चूंकि ये वॉज वर क्या है, सेकेंड फॉर्म है, इसके साथ ये वर्ब का थर्ड फॉर्म अटैच है। थर्ड फॉर्म अटैच है तो इसका मतलब क्या हो गया कि ये हो गया पैसिव। क्या हो गया, ये हो गया पैसिव, ठीक है, ये हो गया पैसिव। अब अगर ये नहीं होता, ये सिंगल वर्ब होता, ठीक है, तो हम लोग इसको क्या कहते हैं, इंडेफिनिट। तो ये है पास्ट इंडेफिनिट का पैसिव, पास्ट इंडेफिनिट का पैसिव। और अगर अभी भी आपको इसको पहचानने में समस्या हो रही है तो आप इसको और भी याद करना यदि चाहें, रट्टा मारना चाहें तो आप इसको रट सकते हैं कि was were, was were plus verb का थर्ड फॉर्म हो तो इसी को हम लोग कहते हैं पास्ट इंडिफिनिट का पैसिव। किसका? पास्ट इंडिफिनिट का पैसिव। क्या कहेंगे? पास्ट इंडिफिनिट का पैसिव कहेंगे, ठीक है। किंतु यदि is am are, is am are के साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म हो तो इसको हम लोग प्रेजेंट इंडिफिनिट का पैसिव कहते हैं। प्रेजेंट इंडिफिनिट, प्रेजेंट इंडिफिनिट का क्या बोलेंगे? तो पैसिव बोलेंगे। प्रेजेंट इंडिफिनिट का पैसिव बोलेंगे। ये बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है, हाँ या ना? यदि आपको इसको समझने में कोई भी दुविधा हो, कोई भी समस्या हो, तो प्लीज़ वीडियो को आप पीछे करके या वीडियो को रिपीट करके ज़रूर से देखिएगा, ठीक है। क्योंकि आज के बाद, आज के इस क्लास के बाद आपको एक्टिव पैसिव में अर्थात वॉइस में और tense को पहचानने में, वॉइस और tense को पहचानने में कहीं भी कोई भी किसी भी प्रकार की समस्या नहीं रहेगी, ठीक है। चलिए कुछ और एग्जाम्पल ले लें हम लोग। अब आपके मन में ख्याल आएगा या आप में से कुछ बच्चे कह सकते हैं सर ठीक है, ये तो प्रेजेंट पास्ट आप खूब बनवा लिए, इनडेफिनिट वाला बनवा लिए, इसके अलावा भी कुछ सिखाइए। अब आ जाइए भाई, जैसे she will have been, been bought, bought a car, ठीक है। अब देखिए इस सेंटेंस का tense पहचानिए। सबसे पहले नंबर ऑफ वर्ब ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ठीक है। अब देखिए शैल विल के कारण क्या होगा भाई, तो ये चला जाएगा फ्यूचर में। तो सबसे पहले नंबर ऑफ वर्ब कितने हो गए, फोर, और इसके साथ ये क्या है, तो ये है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। शैल विल के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगा हो तो ये क्या हो गया, ये हो गया फ्यूचर। अब देखिए हैव के साथ ये क्या है, तो ये है वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो हैव के साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म हो तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, तो इसको हम लोग कहते हैं परफेक्ट। क्या कहते हैं, परफेक्ट। और देखिए इसी के साथ ये क्या है, तो ये फिर से है वर्ब का थर्ड फॉर्म, क्योंकि यदि ये वर्ब का सेकंड फॉर्म होता बाई बॉट बॉट, ठीक है, बाई बॉट बॉट, ये वर्ब का सेकंड फॉर्म भी होता है, वर्ब का थर्ड फॉर्म भी होता है। तो यदि ये बॉट वर्ब के सेकंड फॉर्म का काम कर रहा होता तो इसके पहले यहाँ कोई भी हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट नहीं होता, लेकिन चूंकि इसके पहले यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट है तो हमने आपको पहले से सिखा रखा है is am are plus V three तो passive, was were plus V three तो पैसिव, ठीक है। फिर हमने आपको सिखा रखा है बी हो, बिंग हो या बिन हो, इसके साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म है तो वो भी क्या है, पैसिव, ठीक है। तो इनके कारण ये क्या हो गया, इनके कारण ये क्या हो गया, इनके कारण ये हो गया पैसिव, क्या हो गया, पैसिव। अब आप जरा ध्यान दीजिए इसका tense क्या हो गया, तो इसका tense हो गया फ्यूचर परफेक्ट और फॉर्मेट कौन सा हो गया, एक्टिव नहीं पैसिव, कौन सा हो गया, पैसिव, ठीक है। कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग। She has been cooking, cooking for hours, वह घंटों से खाना पका रही है, ठीक है। पकाने दीजिए, बनाने दीजिए, हम लोग अपना ग्रामर सीखें। सबसे पहले ये, ये क्या है, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, इसके कारण ये क्या कहलाएगा, प्रेजेंट, ठीक है। ये क्या है, ये वर्ब का थर्ड फॉर्म, क्या ये, ये है वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो वर्ब का थर्ड फॉर्म आ गया, इसके कारण ये क्या कहलाएगा, तो ये कहलाएगा परफेक्ट। क्या कहलाएगा, तो कहलाएगा परफेक्ट। ये क्या है, तो ये वर्ब का फोर्थ फॉर्म, इसके कारण ये क्या कहलाएगा, तो इसके कारण ये कहलाएगा कंटिन्यूअस। अब इसका जरा tense देख लीजिए क्या हो गया, present perfect continuous, present perfect continuous, ठीक है। बात समझ में आई। तो यहाँ तक हम लोगों ने, अब तक हम लोगों ने tense को पहचानना सीखा। एक और एग्जाम्पल ले लें, उसके बाद फिर हम लोग चलेंगे कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करेंगे। He has beaten, he has beaten his friend. इस क्वेश्चन में आइए यहाँ पे हम लोग सीखें कि वर्ब का कौन कौन सा फॉर्म है। ये क्या, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, इसके कारण इसको हम लोग क्या बोलेंगे, तो इसको हम लोग बोलेंगे प्रेजेंट। क्या बोलेंगे, प्रेजेंट बोलेंगे। ये बात समझ में आ रही है। ये बीटन क्या है भाई, तो ये वर्ब का थर्ड फॉर्म। क्यों है थर्ड फॉर्म, क्योंकि देखिए इसके पहले क्या लगा हुआ है, हेल्पिंग वर्ब लगा हुआ है, तो ये वर्ब का सेकंड फॉर्म नहीं हो सकता, ठीक है। तो अब ये थर्ड फॉर्म हैज हैव के साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म आ गया तो इसको हम लोग क्या सीख, हम क्या बोलेंगे, तो इसको हम लोग बोलेंगे परफेक्ट। क्या बोलेंगे, परफेक्ट। अब इसके बाद देखिए और कोई वर्ब है क्या, नहीं है। इसका tense की बात करें तो इसका tense क्या हो गया, प्रेजेंट परफेक्ट। इसके वॉइस के फॉर्मेट की बात करें, एक्टिव है या पैसिव है, तो देखिए हमने आपको पहले से बता रखा है B E B plus verb का थर्ड फॉर्म हो तो बोलेंगे पैसिव, अदरवाइज बोलेंगे एक्टिव। यहाँ पे देखिए बी ई बी है क्या, is M R plus verb का थर्ड फॉर्म है, नहीं है। Was were plus third form है, नहीं है। बी बिंग और बिन प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है, नहीं है। अर्थात ये पैसिव में नहीं है। इसका फॉर्मेट क्या हो गया, तो इसका वॉइस का फॉर्मेट हो गया एक्टिव। क्या वॉइस का फॉर्मेट हो गया इसका, एक्टिव हो गया। बात समझ में आ गई। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग चलते हैं स्लाइड की तरफ, और स्लाइड में आके यहाँ पे क्वेश्चन को हम लोग लगाना सीखे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम बता रहे थे इसके कारण हम लोग इसको क्या बोलेंगे, तो इसके कारण हम लोग इसको बोलेंगे प्रेजेंट। क्या बोलेंगे? प्रेजेंट। और देखिए इज एम आर के साथ ये क्या है, वर्ब का थर्ड फॉर्म है, ठीक है। तो इज एम आर के कारण ये क्या हो गया, प्रेजेंट हो गया। और चूंकि ये सिंगल वर्ब होता तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट, ठीक है। अब ये वर्ब का थर्ड फॉर्म है, तो इज एम आर के साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म आ जाए तो ये क्या होता है, ये होता है पैसिव। तो इसका फॉर्मेट क्या है, ये है पैसिव। कौन सा फॉर्मेट है इसका, पैसिव, ठीक है। और इसी के बारे में अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको बताया था, इज एम आर के साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म हो तो उसको बोलते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट का पैसिव। वॉज वर के साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म हो तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं पास्ट इंडेफिनिट का पैसिव। तो इसका tense क्या हो गया, प्रेजेंट इंडेफिनिट। प्रेजेंट इंडेफिनिट का ये क्या हो गया, पैसिव हो गया, ठीक है। क्लियर करते हैं इसको, आगे बढ़ते हैं हम लोग। सेकंड क्वेश्चन में आप लगाना सीखिए। ये देखिए वॉज वर हो गया, वॉज वर के कारण ये क्या हो गया, पास्ट हो गया। ये देखिए डिक्लेयर, डिक्लेयर क्या हो गया, वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो ये क्या था, ये वर्ब का सेकंड फॉर्म, वर्ब का सेकंड फॉर्म और इसके साथ मिल गया वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो जरा ध्यान दीजिए, वॉज वर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो सबसे पहले वॉज वर के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म आ गया, इसका मतलब ये क्या हो गया, पास्ट इंडिफिनिट हो गया। क्या हो गया, पास्ट इंडिफिनिट हो गया। और पास्ट इंडिफिनिट का ये कौन सा फॉर्मेट हो गया, तो ये हो गया पैसिव का फॉर्मेट। कौन सा फॉर्मेट, पैसिव फॉर्मेट, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखें, ये देखिए वॉज वर दिखाई दिया। अब ये वॉज वर और ये क्या है, ये वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो वॉज वर के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म मिल गया, मतलब ये क्या हो गया, ये हो गया पास्ट इंडिफिनिट का फिर से passive, past indefinite, past indefinite, past indefinite का ये कौन सा फॉर्मेट हो गया, तो ये हो गया पैसिव। बात समझ में आ रही है, पास्ट इंडेफिनिट का ये कौन सा फॉर्मेट हो गया, ये हो गया पैसिव फॉर्मेट। नेक्स्ट यहाँ से आगे फिर बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। लास्ट क्वेश्चन में चलते हैं, if children are treated. अब देखिए ये क्या मिल गया, is M R, is M R के साथ क्या मिल गया, ये वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो इज एम आर के साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखा हुआ हो तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसी को हम लोग बोलते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट। क्या बोलते हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट। और प्रेजेंट इंडेफिनिट का कौन सा फॉर्मेट बोलते हैं, तो इसको बोलते हैं पैसिव फॉर्मेट। कौन सा फॉर्मेट, पैसिव। कौन सा फॉर्मेट, पैसिव। बात समझ में आ गई। आइए यहाँ पे फिर कुछ क्वेश्चन को हम लोग लगाना शुरू करते हैं और हम लोग यहाँ पे देखें कि इन सारे गिवन सेंटेंसेस का tense क्या है, इनका पैटर्न क्या है, एक्टिव है या पैसिव है, ठीक है। चलिए यहाँ पे लगाते चले हम लोग। ये देखिए वॉज, वॉज क्या है, वर्ब का सेकंड फॉर्म, फिर ये क्या हो गया, वर्ब का थर्ड फॉर्म, अर्थात इसका tense क्या हो गया, तो इसका हो गया पास्ट इंडेफिनिट, पास्ट इंडेफिनिट। और इसका फॉर्मेट क्या हो गया, तो इसका फॉर्मेट भी है पैसिव। क्या है, पैसिव, ठीक है। Next, the sun rays burned my face, ये क्या है, तो ये है वर्ब का सेकंड फॉर्म। बोर्ड को थोड़ा क्लियर कर लें। ये देखिए ये क्या है, तो ये वर्ब का सेकंड फॉर्म। इसके अलावा और कोई वर्ब है क्या सेंटेंस में, नहीं है। ये इकलौता वर्ब बन के आया है सेंटेंस में, तो यदि वर्ब का सेकंड फॉर्म सेंटेंस में इकलौता वर्ब के रूप में यूज किया गया हो तो इसका tense क्या होता है, तो इसका tense होता है पास्ट इंडेफिनिट। कौन सा tense होता है, पास्ट इंडेफिनिट होता है।
ठीक है, चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगले सेंटेंस में चलते हैं। क्लोज ऑल द विंडोज। ये क्लोज क्या है भाई? तो ये है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। इसके अलावा सेंटेंस में देखिए और कोई वर्ब है नहीं है, तो इसके tense की यदि हम लोग बात करें तो इसका tense क्या कहलाएगा? प्रेजेंट। वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के कारण क्या हो गया? ये प्रेजेंट हो चुकी इकलौता वर्ब है, इसलिए क्या हो गया? इंडेफिनिट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग अगले क्वेश्चन में चलते हैं। समवन स्टोल। अब ये स्टोल क्या है? तो ये वर्ब का सेकंड फॉर्म। इस सेंटेंस में देखिए और कोई है क्या? यहाँ तक में समवन से लेके चेक्स तक में, क्योंकि आगे कंजक्शन लगा हुआ है व्हेन, और कंजक्शन के बाद देखिए यह है वर्ब, सॉरी ये है सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद ये वर्ब है। तो यहाँ पे दो अलग-अलग सेंटेंस यूज किए गए हैं। आइए इन दोनों का tense हम लोग सीखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं ऊपर वाले में, ऊपर वाले पार्ट का tense हम लोग चेक करते हैं। ऊपर वाले का ये स्टोल क्या है? तो ये वर्ब का सेकंड फॉर्म, और यहाँ समवन से लेके इस चेक्स तक में दूसरा और कोई वर्ब है क्या? नहीं है। तो इस ऊपर वाले सेंटेंस के यदि हम लोग ऊपर वाले सेंटेंस के tense की बात करें तो इसका tense क्या होगा? तो इसका tense हो गया पास्ट इंडेफिनिट। क्यों हो गया भाई? क्योंकि यहाँ पे वर्ब के सेकंड फॉर्म का यूज इकलौते वर्ब के रूप में किया गया है, और वर्ब का सेकंड फॉर्म इकलौते वर्ब के रूप में यूज किया जाए तो उसको हम लोग क्या कहेंगे? उसको हम लोग कहेंगे पास्ट इंडेफिनिट। क्या कहेंगे? पास्ट इंडेफिनिट कहेंगे। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ पे। ये देखिए ये वॉज, ये वॉज क्या है? तो वर्ब का सेकंड फॉर्म। ये ट्रैवलिंग क्या है? ये है वर्ब का फोर्थ फॉर्म। अब जरा ध्यान दीजिए यहाँ पे आप, अब जरा आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, सेकंड फॉर्म के कारण इसको हम लोग क्या बोलेंगे? तो इसको हम लोग बोलेंगे पास्ट। अब ये वर्ब के फोर्थ फॉर्म के कारण हम लोग इसको क्या बोलेंगे? तो हम लोग इसको बोलेंगे कंटिन्यूअस। क्या बोलेंगे? कंटिन्यूअस। ठीक है, और यदि इनके एक्टिव पैसिव फॉर्मेट की बात करें तो यहाँ पे देखिए B E B plus verb का थर्ड फॉर्म है क्या? नहीं है। तो ये क्या है? एक्टिव है। ये कौन सा फॉर्मेट है? एक्टिव। पैसिव ये नहीं है। नीचे वाले में बात करें तो यहाँ फिर से देखिए, ये देखिए वर्ब का सेकंड फॉर्म है और ये फोर्थ फॉर्म है। यहाँ पे देखिए B E B plus verb का थर्ड फॉर्म है क्या? नहीं है। तो ये भी, इसका भी फॉर्मेट क्या है? इसका भी फॉर्मेट है एक्टिव। क्या है? एक्टिव है। आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। ये रहे आपके सामने कुछ और क्वेश्चन। यहाँ पे आइए, इनका भी हम लोग फटाफट चेक करते चलें कि इनका tense क्या है। ये क्या है? वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, और कुछ है? नहीं। ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है।
अर्थात इसका tense हम लोग यदि बात करें तो tense इसका क्या होगा? प्रेजेंट इंडिफिनिट। क्या बनेगा? प्रेजेंट इंडिफिनिट बनेगा। क्या बनेगा tense इसका? प्रेजेंट इंडिफिनिट बनेगा। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का यूज इकलौते वर्ब के रूप में किया गया है, तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म सेंटेंस में इकलौता वर्ब बन के आए तो उसका tense होगा प्रेजेंट इंडिफिनिट। और एक्टिव पैसिव की यदि हम लोग बात करें तो यहाँ पे देखिए B E B plus verb का थर्ड फॉर्म दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा है, तो नहीं दिख रहा है तो हम लोग इसका फॉर्मेट क्या बताएंगे? एक्टिव बताएंगे, न कि पैसिव। ठीक है, सेकंड में चलते हैं हम लोग। यहाँ पे सेकंड में देखिए ये लेट, लेट भी क्या है? ये भी होता है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। और लेट एक ऐसा वर्ब है जिसका तीनों फॉर्म सेम होता है। जैसे हम लोग पढ़ते हैं कट, रीड, पढ़ते हैं पुट, सेट, इनके तीनों ही फॉर्म क्या होते हैं? सेम होते हैं। कट कट कट, ठीक है, रीड रेड रेड, पढ़ते रेड हैं लेकिन लिखते रीड ही है। ठीक है, बात समझ में आई? पुट पुट पुट, ठीक है, ये उसी कैटेगरी के वर्ब है। तो ये क्या हो गया? वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। ठीक है, और फिर इसी में आगे देखिए यहाँ पे क्या मिला, तो ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है इसलिए इसका tense हो गया प्रेजेंट। क्या हो गया इसका tense? प्रेजेंट हो गया। ये देखिए बी ई बी और प्लस ये वर्ब का थर्ड फॉर्म, यहाँ पे आके ये क्या बन गया? पैसिव बन गया। क्या बन गया? पैसिव। इसका अलग से फॉर्मेट हम लोगों को पढ़ना है। कहाँ पे? एक्टिव पैसिव में। जब हम लोग वॉइस पढ़ेंगे तो वहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे कि यदि किसी सेंटेंस में लेट लगा हो तो उसका एक्टिव से पैसिव हम लोग कैसे बनाते हैं। तो उसका एक्टिव से पैसिव बनाते हैं let plus be plus verb का थर्ड फॉर्म। पैसिव का मतलब ही होता है वर्ब का थर्ड फॉर्म। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे, यहाँ देखिए ये क्या है? वर्ब का सेकंड फॉर्म। ये क्या है? तो ये वर्ब का सेकंड फॉर्म। और ये क्या है? ये देखिए यहाँ पे क्या है? तो ये है वर्ब का थर्ड फॉर्म। अब ये सेकंड फॉर्म है, इसके कारण इसको हम लोग क्या बोलेंगे? तो इसको बोलेंगे पास्ट। ठीक है, अब देखिए वॉज वर्ब के साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा हो तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? पैसिव। तो ये पास्ट इंडेफिनिट का हो गया पैसिव। पास्ट इंडेफिनिट का क्या हो गया? ये, ये हो गया पैसिव फॉर्मेट। ठीक है, बात समझ में आ रही है। आगे बढ़िए, माई ऑर्गेनाइजेशन पेज मी। अब इस सेंटेंस में यदि हम लोग बात करें लास्ट वाले में तो ये पेज क्या है? ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। ठीक है, और इसके अलावा और कोई वर्ब है क्या सेंटेंस में? नहीं है। तो इसका tense की यदि हम लोग बात करें तो इसका tense क्या हो जाएगा? इसका tense हो जाएगा प्रेजेंट इंडेफिनिट। क्या हो जाएगा? प्रेजेंट इंडेफिनिट हो जाएगा। और प्रेजेंट इंडेफिनिट का ये एक्टिव होगा या पैसिव? तो इसका फॉर्मेट है एक्टिव। क्यों है एक्टिव? क्योंकि इसमें B E B plus verb के थर्ड फॉर्म का यूज नहीं किया गया है। और B E B plus verb का थर्ड फॉर्म हो तभी और केवल तभी होता है पैसिव, अदरवाइज होता है एक्टिव। तो आप जो बचपन में tense पढ़े थे, ट्रांसलेशन पढ़े थे, वो सारा का सारा क्या था? एक्टिव था। बात समझ में आई? आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग।
चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ, क्योंकि आज के वीडियो के इनिशियल में ही, शुरुआत में ही हमने आपको बताया था कि आज के इस वीडियो में हमारा प्राइम फोकस क्या है, आज हम लोग क्या सीखने जा रहे हैं, ये हमारा वीडियो क्यों इंपॉर्टेंट है। तो इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि आज के इस क्लास में हम लोग को क्या सीखना था, तो हम लोगों को सीखना था tense और वॉइस को पहचानना। आइए यहाँ पे देखिए हम लोग, ये देखिए इज, इज क्या है भाई, तो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, इसके कारण क्या हो गया ये, तो ये हो गया प्रेजेंट, ठीक है। अब ये देखिए ये टू बी प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, ये देखिए to plus be plus verb का थर्ड फॉर्म, तो इसको बोलते हैं इन्फिनिटी का पैसिव। क्या बोलते हैं, इन्फिनिटिव, इन्फिनिटिव, इन्फिनिटिव का ये क्या है, पैसिव, ठीक है। तो इसका tense क्या है, प्रेजेंट इंडिफिनिट। अब प्रेजेंट इंडिफिनिट में ये क्या है, प्रेजेंट इंडिफिनिट में ये है इन्फिनिटिव का पैसिव। तो इन्फिनिटिव क्या होता है भाई, देखिए अब ये भी हम आपको सिखाते चले, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को हम लोग क्या बोलते हैं, तो इसी को हम लोग बोलते हैं इन्फिनिटिव। क्या बोलते हैं, इन्फिनिटिव, ठीक है। जैसे जीरंट होता है, जीरंट समझते हैं, वर्ब के फोर्थ फॉर्म को हम लोग क्या बोलते हैं, जीरंट। वर्ब के फोर्थ फॉर्म को क्या बोलते हैं, जीरंट बोलते हैं। कब बोलते हैं, जब ये सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट का रोल प्ले करता है, ठीक है। लेकिन टू प्लस वी वन को, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को हम लोग क्या बोलते हैं, इन्फिनिटिव। ये होता है एक्टिव का फॉर्मेट, इसका जब पैसिव बनाते हैं तो इसका पैसिव होता है टू बी प्लस वर्ब का third form. To be plus verb का थर्ड फॉर्म इन्फिनिटिव का बनता है पैसिव, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं आगे, हम लोग यहाँ से अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अब बैन ऑन स्पीटिंग। अब ये देखिए, आप में से कुछ बच्चों के मन में ख्याल आएगा सर ये स्पीटिंग वर्ब का फोर्थ फॉर्म है, ये कैसे आ गया। अब आप ध्यान दीजिए, हमने आपको सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पढ़ाया, नाउन पढ़ाया, प्रोनाउन पढ़ाया, हर जगह हमने आपको बताया कि यदि कहीं भी कोई भी प्रेपोजिशन हो, प्रेपोजिशन के तुरंत बाद यदि कोई वर्ब लिखा जाए तो वो लिखा जाता है आईएनजी फॉर्म में। इस बात को आप नोट कीजिए, ठीक है। आप सब लोग इसको नोट कीजिए, कॉपी में लिखिए, इसको याद रखिएगा। अब ये ऑन क्या है, प्रेपोजिशन है। ये ऑन क्या है, प्रेपोजिशन है। प्रेपोजिशन के बाद ये स्पीड आ गया, तो यहाँ कोई भी वर्ब आप लिखेंगे, लाफ लिखेंगे तो आईएनजी लगाना होगा, विप लिखेंगे, प्ले लिखेंगे, जंप लिखेंगे, कुछ भी लिखेंगे, कोई भी यहाँ मेन वर्ब आएगा तो उसको हम लोग लिखेंगे आईएनजी फॉर्म में, ठीक है। इनको tense से कोई मतलब नहीं होता, प्रेजेंट में हो, पास्ट में हो, फ्यूचर में हो, इस सेक्शन को, इस वाले सेक्शन को tense से कहीं कोई मतलब नहीं। आगे बढ़ते हैं, ये हैज़ क्या है, ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, इसके कारण ये क्या हो गया, तो ये हो गया प्रेजेंट। अब ये देखिए बिन, बिन क्या है, वर्ब का थर्ड फॉर्म। आगे देख लें, ये लगा हुआ है वर्ब का थर्ड फॉर्म फिर से। अब देखिए हैज़ हैव के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म आ गया, इसके कारण ये क्या कहलाएगा, तो ये कहलाएगा परफेक्ट। क्या कहलाएगा, तो ये कहलाएगा परफेक्ट। और चूंकि हैज़ have plus been, बिन के साथ देखिए ये वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा हुआ है, तो बिन के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म लगता है तो इसका फॉर्मेट क्या हो जाता है, इसका फॉर्मेट हो जाता है पैसिव। क्या हो जाता है, पैसिव। बात समझ में आ रही है। चलिए कुछ और क्वेश्चन की तरफ चलते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, गवर्नमेंट हैज़ इंट्रोड्यूस, देखिए ये हैज़ हैव हो गया, ये क्या हो गया, वर्ब का फोर्थ फॉर्म, ये क्या है, वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो हैज़ हैव के कारण ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा प्रेजेंट। हैज़ हैव के साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म हो तो क्या कहलाता है वो, तो वो कहलाता है परफेक्ट। तो इसका tense क्या हो गया, इसका tense हो गया प्रेजेंट परफेक्ट। ये बात समझ में आ रही है। तो ऐसे बच्चे जो english मीडियम के होंगे उनको भी कुछ अच्छा सीखने को मिल रहा होगा, और ऐसे बच्चे जिनकी english बहुत ज़्यादा वीक है उनके लिए भी ये बहुत बेनिफिशियल है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में देखें हम लोग द बेल रैंग, ये देखिए रैंग, अब द बेल रैंग ये पूरा एक पार्ट है। अगला सेंटेंस है when the hall was being dusted. इस वाले व्हेन के पहले वाले इस वाले पार्ट की यदि बात करें तो इसमें एक ही वर्ब है, वर्ब का सेकंड फॉर्म, इसका tense क्या हो गया, पास्ट इंडेफिनिट। आगे वाले पार्ट की बात करें तो वॉज, वॉज क्या है, वर्ब का सेकंड फॉर्म, तो इसके कारण ये क्या कहलाएगा, तो ये कहलाएगा पास्ट। अब उसके बाद देखिए लगा हुआ है बिंग, और बिंग के साथ क्या लगा हुआ है, ये वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा हुआ है। तो ये जो बिंग है, ये बिंग कौन सा फॉर्म है, तो ये है वर्ब का फोर्थ फॉर्म। इसके कारण ये क्या कहलाएगा, तो ये कहलाएगा कंटिन्यूअस। क्या कहलाएगा, कंटिन्यूअस कहलाएगा। और चूंकि बिंग के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा हुआ है इसलिए ये क्या कहलाएगा, पैसिव। तो इस लास्ट वाले सेंटेंस में व्हेन के बाद जो पार्ट लिखा गया है, व्हेन के बाद जो सेंटेंस लिखा गया है उसके tense की बात करें तो उसका tense क्या होगा, पास्ट कंटिन्यूअस का पैसिव, पास्ट कंटिन्यूअस का पैसिव। ठीक है, नेक्स्ट बोर्ड को क्लीन करें, आगे चलते हैं, कुछ और क्वेश्चन है अभी आपके लिए। तो यहाँ पे आइए, इन क्वेश्चन को हम लोग सीखना शुरू करें। यहाँ देखिए a kite, a kites nylon manja, string manja क्या भाई, स्ट्रिंग धागा। हैज कट, ये देखिए हैज, हैज के कारण ये क्या हो गया, प्रेजेंट, ये वर्ब का थर्ड फॉर्म, ये वर्ब का थर्ड फॉर्म, क्योंकि यदि ये वर्ब का सेकंड फॉर्म होता तो इसके पहले यहाँ कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं आता। ये हेल्पिंग वर्ब है इसलिए इसको क्या मानेंगे, वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो वर्ब का थर्ड फॉर्म है, हैज हैव के साथ है, हैज हैव के कारण इसका tense क्या हो गया, हो गया प्रेजेंट। और हैज हैव के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म है इसलिए इसका tense क्या हो गया, तो इसका tense हो गया परफेक्ट। अब देखिए यहाँ पे इसमें B E B plus verb का थर्ड फॉर्म नहीं है इसलिए इसका फॉर्मेट हो गया एक्टिव। कौन सा फॉर्मेट हुआ, एक्टिव। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़े हम लोग, आई स्पॉटेड। अब ये देखिए स्पॉटेड क्या है, वर्ब का सेकंड फॉर्म। अब यहाँ से आप देख के आसानी से कह सकते हैं कि इस सेंटेंस का सेकंड वाले क्वेश्चन का tense क्या है भाई, तो इसका tense है पास्ट इंडेफिनिट, क्योंकि वर्ब के सेकंड फॉर्म का यूज कहीं भी किसी भी सेंटेंस में इकलौते वर्ब के रूप में किया जाए तो हमने पहले से बता रखा है इसका tense क्या होता है, तो इसका tense होता है पास्ट इंडेफिनिट। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। यहाँ देखिए बसेस विल फेरी, अब ये देखिए फेरी क्या है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो हमने आपको क्या बताया, शैल विल के साथ यदि वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखा हुआ हो तो सबसे पहले इसको क्या मानना है, इसको मानना है फ्यूचर, और इसके आगे और कोई भी वर्ब आपको दिखाई नहीं दे, सिर्फ और सिर्फ इतना ही दिखाई दे तो इसी को क्या मान लेना है, इंडेफिनिट। क्या मानेंगे, इंडेफिनिट। तो इसका tense हो गया फ्यूचर इंडेफिनिट। क्या हो गया, फ्यूचर इंडेफिनिट। अब नीचे वाले सेंटेंस में चलते हैं हम लोग, जरा यहाँ देखिए ये विल हो गया, विल के बाद बी ई बी, ये हो गया वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो शैल will be के साथ आ गया, इसलिए इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसलिए इसको बोलेंगे हम लोग फ्यूचर। अब ये देखिए B E B, B E B अगर केवल होता तो इसी को हम लोग बोल देते इंडेफिनिट। क्या बोलते? इंडेफिनिट बोलते। लेकिन अब ये देखिए ये बी ई बी के साथ यहाँ पे ध्यान दीजिए, बी ई बी के साथ यहाँ पे ये फेरिड क्या है, तो ये है वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो बी ई बी के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म है तो इसलिए इसका फॉर्मेट क्या हो जाता है, पैसिव। तो ये क्या कहलाएगा, ये फ्यूचर इंडेफिनिट का कहलाएगा पैसिव। क्या कहलाएगा, फ्यूचर इंडेफिनिट का पैसिव कहलाएगा। बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। तो अब हमारे पास यहाँ पे स्लाइड में क्वेश्चन नहीं बचे हैं। अब हम लोगों को यहाँ से स्ट्रक्चर पढ़ना है, अब हम लोगों को यहाँ से tense पढ़ना है, ठीक है। तो अब हम लोग यहाँ से पढ़ना शुरू करेंगे tense. लेकिन अब चूंकि tense दो मिनट में पढ़ा नहीं जा सकता, इन पे हम लोगों को विस्तार से चर्चा करनी होगी। तो इनकी चर्चा हम लोग करेंगे अगले क्लास में, अर्थात tense के लेक्चर नंबर टू में, tense के सेकंड लेक्चर में, ठीक है। तो आज के अपने इस क्लास में हम लोगों ने सीखा, क्या सीखा भाई, तो tense को पहचानना और एक्टिव पैसिव को पहचानना। तो आज का हमारा ये जो वीडियो था इन्हीं चीज़ों पे बेसिकली फोकस्ड था। तो यदि हमारा ये चैनल आपको अच्छा लगता है, यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ठीक है। हम लोग ये वीडियो निःशुल्क लेकर आए हैं और हमारा ये जो वीडियो का सीरीज़ है बिल्कुल निःशुल्क है। इसमें math, English, reasoning, GK, GS, current affair सब कुछ आपको पढ़ाए जाते हैं। यानी SSC का फुल सिलेबस, फुल कोर्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। इस निःशुल्क बैच को लेकर आने का उद्देश्य हम सबों का ये है कि हम भारत के ऐसे बच्चों का ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में सिलेक्शन करवा सकें जो किसी भी प्रकार से आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं या जिनका कोई एक दो पेपर वीक है, जो शहरों में आकर पढ़ाई नहीं कर सकते, ठीक है, या जिनके english बहुत ज़्यादा वीक है। ऐसे इन सभी बच्चों का ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में हम लोग SSC में सिलेक्शन करवा सकें, यही हमारा उद्देश्य है, ठीक है। और हाँ, आपको मंडे टू फ्राइडे हम लोग जो भी पढ़ाते हैं इन सबों का आपको पीडीएफ प्रोवाइड किया जाता है। एवरी संडे आपको एवरी संडे आपको प्रैक्टिस सीट हम लोग प्रोवाइड कराते हैं। प्रैक्टिस सीट में क्या करते हैं, तो मंडे टू फ्राइडे आपको जो भी पढ़ाया गया होता है उतने ही कॉन्सेप्ट पर बेस्ड आपको 25 25 क्वेश्चंस के चारों ही सब्जेक्ट के, अर्थात maths, English, reasoning, GK, GS या करंट अफेयर्स, ठीक है, इनमें से जो भी सब्जेक्ट आपको पढ़ाए गए होंगे, जितने भी कॉन्सेप्ट आपको मंडे टू फ्राइडे में पढ़ाए गए गए होंगे उतने ही कॉन्सेप्ट पर बेस्ड आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन अवेलेबल करवाया जाता है और फिर बाद में उसका आंसर भी आपको प्रोवाइड कराया जाता है। ये सारी सुविधाएं पीडीएफ की और प्रैक्टिस शीट की हमारे ऐप पे अवेलेबल है।
या हमारे वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। तो आप हमारे ऐप पे जाके खुद को फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्टर कर सकते हैं। आप अपना मोबाइल नंबर सिंपली डाल के खुद को उस पर रजिस्टर कर लीजिए और फिर आप हमारे ये सारे फ्री वाले वीडियो सीरीज़ का मज़ा ले सकते हैं। तो आप सबों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे इस वीडियो सीरीज़ को ऐसे उन सभी बच्चों तक ज़रूर पहुंचाएं, उन सभी बच्चों तक ज़रूर से शेयर करें जो किसी भी प्रकार से आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, english वीक है या कोई एक दो पेपर वीक है जिसके कारण उन बच्चों का SSC में सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है। ठीक है, तो आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पे कंक्लूड करते हैं, यहीं पे विराम देते हैं। ठीक है, नमस्कार, धन्यवाद।